अस्सलाम वालेकुम, good morning, good afternoon and good evening. आज हम बनाएंगे gol gol soft suji ke appe, जिसकी रेसिपी बहुत इजी है और आप इजीली अचानक से गेस्ट आने पर इसको उनके सामने झटपट बनाकर रख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें ज़रूरत होगी सूजी की, जो कि हमारे पास 250 ग्राम है। फिर हम लेंगे एक मीडियम साइज़ का अनियन, जिसे हमने बारीक काट कर चॉप कर लिया है। ये हमारे कड़ी पत्ते हैं, हरा धनिया, ये हमारे मटर हैं, ये ग्रीन चिली और टमाटर है। इसमें हमने हाफ टमाटर लिया है, ग्रीन चिली को चॉप कर लिया है। ये हमारी 200 ग्राम दही है। अब हम सेमोलिना यानी सूजी में पूरी दही को डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे और धीरे-धीरे इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको मिक्स करते रहेंगे। देखिए हमने पानी डाल दिया है। इसको हम अच्छी तरह पानी डालकर मिक्स करेंगे। हमें इसके पेस्ट को ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। ये हमारी अच्छी तरह मिक्स हो गई है। इसमें आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। आप सीजनल वेजिटेबल डालेंगे तो ये और ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। मेरे पास जो वेजिटेबल थी मैंने फ़िलहाल इसमें वही डाल दिया, लेकिन आपको जो भी वेजिटेबल पसंद है, जैसे कि कैप्सिकम, कैरेट, अनियन, टमाटो और पीस, आप और आपकी हरी प्याज होती है वो भी आप डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। जितनी भी हमारे पास सब्जियां थी वो हम सभी सब्जियों को इसमें डाल देंगे। टमाटर और हरी मिर्च डाल देंगे। अब हम इसमें मटर डाल देंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको हमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है कि आप आपके बैटर में सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं। अब हम एक फ्राई पैन लेंगे और उसमें तेल गर्म होने पर राई को डाल देंगे और ढक देंगे, क्योंकि राई हमारी चटकने लगती है तो हम उसको ढक देंगे। अब हम इसमें कड़ी पत्ते डाल देंगे। आपके कड़ी पत्ते जब हल्के ब्राउन हो जाएं, ये हमारा तड़का है जो हमने बैटर तैयार किया है, उसमें हमें अपना तड़का डालना है। अब हम इस तड़के को अपने बैटर में डाल देंगे, जितना भी है हमारे पास तड़का, इसको सभी को हम डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 स्पून चाट मसाला पाउडर। फिर हम डालेंगे इसमें 1/3 हल्दी। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक। आप नमक को अपने स्वाद के अनुसार रख सकते हैं और आप चाहें तो हल्दी को स्किप भी कर सकते हैं। डालेंगे 1/4 स्पून ग्रीन चिली पाउडर। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे कि हमारे ये अप्पे में अच्छी तरह सारे मसाले मिक्स हो जाएं।
देखिए ये कितना टेस्टी लग रहा है देखने में। अब हम डाल देंगे इसमें वन फोर्थ बेकिंग पाउडर, जो कि आपके अप्पे को थोड़ा सॉफ्ट बनाएगा और थोड़े ये फूल जाएंगे। अभी हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। अब हम अप्पे स्टैंड है ये, अप्पे स्टैंड में ऑयल ब्रश से ऑयल लगाएंगे। अप्पे स्टैंड आपको ऑनलाइन भी मिल सकता है, आप फ्लिपकार्ट, मीशो या अमेज़ोन से इसको ऑर्डर कर सकते हैं और इसकी प्राइस 250 से 300 के समथिंग होगी। हम इसमें बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं लाइक कपकेक, अप्पे, इडली, लिट्टी। तो इन सब की रेसिपी इंशाल्लाह मैं जल्दी अपने चैनल पर शेयर करूँगी और आप में से किसी को कोई इंटरेस्ट होगा तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर एक या दिन में इसकी रेसिपी शेयर कर दूँगी। अब हम स्पून की मदद से अपने बैटर को इसमें डाल देंगे अप्पे स्टैंड में। देखिए मैंने थोड़ा बड़े चम्मच का यूज़ किया है, आप खाने वाले जो चम्मच होते हैं उसका यूज़ करें, जिससे ये आपके बाहर नहीं निकलेंगे। मेरे थोड़े बाहर निकल गए हैं। अब हम देखिए हम सब सारे डाल चुके हैं। अब हम इसको ढक देते हैं। तीन मिनट बाद हम इसको खोलेंगे। अब हम इसको खोलते हैं तो देखिए ये हमारे लगभग हो चुके हैं। अब हम इस स्टिक से इसको ट्राई करते हैं। देखिए अब हम ये हमारे सारे लगभग हो गए हैं। हम ऐसे ही करके सबको पलट लेंगे, इसको ढक देते हैं और हमारे अप्पे रेडी हो चुके हैं। इस रेसिपी को ट्राई करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको कैसे लगी। जल्द ही मैं आपको नई वीडियो के साथ हाजिर मिलूँगी।